दोस्तों भारतिय सास्त्र में छिपकली को माता लच्मी का प्रतीक सुरूप माना गया है वास्तो सास्त्र की अमसार जिस घर में छिपकली होती है वहां धन का लाव होता है ऐसा भी माना जाता है कि छिपकली की अवास सुनाई दे तो गुड न्यूज मिलती है वहीं जब आप सपने में छेपकली को उड़ती हुए देखते हैं तो यह सपना अजीवो गरीब लग सकता है कि आखे रहसा सपना क्यों आया है इस सपने का हमारे जीवन पर क्या प्रभाव होगा या फिर यह सपना हमें क्या फल दीने वाला है आये जागती हैं यह सपना सकती और रहसे से जुड़ा हुआ सपना माना जाता है उड़ती हुई छेपकली का सपना आपकी आत्म मूल और शमता की भावना की उरिशारा करता है मेत्वपूर है कि आप अपनी आपको पहचाने, खुद को मेत्वदे, अपनी आपको मेत्वदेने पर ही आप अपनी छमताओं का भरपूर उप्योग कर पाएंगे कारे करने से पहले आपको अपनी इस्तिजी का अध्यान और मुल्याकन करना होगा यह जानने की जरूरत है कि जो भी काम आप कर रही है वे आपके लिए सही है या गलत है क्या आपको इसमें फायदा होगा या नुकसार होगा यह जाच परकल लेनी की आवसत्ता को यह सबना इसारा करता है उर्दिवी छिपकली आपकी भावनाओं को दर्साती है यह सबना संफूरता का प्रतीक है आपको अपनी भावनाओं के कुछ पहलों को व्यक्त करने की आवसत्ता है उर्दिवी छिपकली आपसे समझ को दर्साती है आपका सबना इच्छा सत्ती का संकेत है आप अपनी स्वेंट के पहलों को उजागर करने में सहचता मैसूस कर रही है। धन के लिहास से यह सपना कैसा माना जाता है। सपने में उर्तीवी छिफकली धन में अनुचिता का संकी देती है। साइब आपका मन किसी ऐसे व्यक्ति को लेकर चिंतित है। यह सपना आपको बताता है कि आपको अपनी परेशानी को भगवान को समर्पित करने की जब्रेश है। करियर के रूप में यह सपना कैसा माना जाता है। जब हम इस पिकार का सपना देखती हैं तो यह सपना विकास या नई सुरुवात का प्रतिनिदित करता है। आपको महसूस होता है कि आपको अपने लक्ष हासिल करने से रोका जा रहा है वहीं उड़ते हुए छिपकली का सपना आपको पूर्ण खुसी पानी की इच्छा का संकेते हैं आप करम की जगह भाग पर ज्यादा जो देते हैं यह सपना आपको काम की महत्वता के और इसारक करता है उड़ते हुए छिपकली आपकी जुनूर की घहराई को दर्साती है आपको एक अलग दस्टी कोण अपनाने के आप सकता है चाहे हैं कितना भी विज़ित रुख या अस अपने लक्ष को प्राप्ट कर सकते हैं उड़ती हुई छिपकली का सपना इस्ते प्रगति और सामाजी सीरी पर लगाता चड़ने का सुझाब लेता है सबन्ता और सम्रदी आपकी पहुच में हैं आप घड़नाओं की अनुकुल मोड का अनुभब करेंगे इंकुल मिलाकर यह सबना आपको मन की अंदर इच्छा सक्यती जागित करने, स्वयम को मुलाकर्ण करने, तथा अपनी भावनाओं को नियंतल करने की उरसारा करता है साथ में यह आपको अपने लक्ष के प्रति एकागर होनी की दस्टी और उजागर्भी करता है यह जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं भगवान आपकी हर मलुक आमना को पूरा करें ओम जैसाइड